Hello and welcome to WISDOM SIMPLIFIED. चलिए समझते हैं कि ये Sukanya Samriddhi Yojna क्या है और इसके Tax Benefit क्या है। तो ये Sukanya Samriddhi Yojna लास्ट ईयर 2021 में गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था। ये एक डिपॉजिट स्कीम है गर्ल चाइल्ड के लिए। ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कैंपेन के अंडर में लॉन्च किया गया था। इसका मेन मकसद यही है कि जो गर्ल चाइल्ड है उनके एजुकेशन और मैरिज के लिए पैसे जमा कर सके, ताकि जब वो बड़ी हो जाए तो उनका एजुकेशन और मैरिज में हेल्प हो। इसी सोच से गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया था। Who can invest in Sukanya Samriddhi Yojna. अब चलिए देखते हैं कि इस योजना में कौन इन्वेस्ट कर सकता है। तो जो गर्ल चाइल्ड के पेरेंट्स होंगे या उनके जो गार्डियन होंगे वो किसी बैंक या पोस्ट ऑफिस में ये अकाउंट खोलकर उसमें पैसे जमा कर सकते हैं। याद रखिएगा कि जो गर्ल चाइल्ड है उसकी एज बिलो टेन ईयर्स होनी चाहिए और सिर्फ एक गर्ल के लिए एक अकाउंट खोला जा सकता है। ऐसा नहीं है कि माताजी उस गर्ल के लिए अलग से अकाउंट खोल रही है और पिताजी उस गर्ल के लिए अलग से अकाउंट खोल रहे हैं। सिर्फ एक लड़की के लिए एक अकाउंट खुलेगा और मैक्सिमम सिर्फ दो लड़कियों के लिए अकाउंट खोला जा सकता है। एक परिवार में सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा दो लड़कियों के लिए ये अकाउंट खोला जा सकता है। लेकिन अगर ट्विंस ट्विंस लड़कियां पैदा हो गई तो यहाँ पर ट्विंस को एक काउंट किया जाएगा, means more than two accounts खोला जा सकता है। मिनिमम अमाउंट और मैक्सिमम अमाउंट कितना रखना है इस अकाउंट में, तो आपको मिनिमम कम से कम ढाई सौ रुपया एक साल में और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए एक साल में इस अकाउंट में आपको क्या करना है, डिपॉजिट करना है। अभी डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे इस अकाउंट को खोलने के लिए, तो फॉर्म आई भरना होगा और इसके साथ-साथ आपको गर्ल चाइल्ड का बर्थ सर्टिफिकेट देना होगा। साथ-साथ में पैन कार्ड और Aadhaar card of the guardian या फिर पेरेंट्स, पेरेंट्स या गार्डियन का पैन और आधार नंबर और फॉर्म आई फिल करना होगा उस गर्ल चाइल्ड के बर्थ सर्टिफिकेट के साथ। और ये अकाउंट कहाँ खोला जा सकता है, तो ये पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक में खोला जा सकता है, जो लोग इसका स्कीम का ऑफर दे रहे हैं। जिस जिस बैंक में या जिस जिस पोस्ट ऑफिस में ये स्कीम का ऑफर चल रहा है वहाँ पर ये अकाउंट खोला जा सकता है। अभी देखते हैं कि इसके Tax Benefit क्या है। तो इसके तीन तीन Tax Benefit है। तो पहला Tax Benefit ये है कि आपको जो भी आप इन्वेस्टमेंट, जो भी डिपॉजिट करेंगे इस अकाउंट में, उसका डिडक्शन आपको सेक्शन एटी सी में मिल जाएगा। सेकेंड बेनिफिट ये है कि जो भी इंटरेस्ट की कमाई होगी इस डिपॉजिट पे, वो इंटरेस्ट की कमाई टैक्स फ्री होगी। थर्ड, जब आप, जब मैच्योर हो जाएगा ये अकाउंट, उससे जब पैसा विड्रॉ करेंगे तो विड्रॉल पे भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो तीन तीन Tax Benefit है। एक तो डिपॉजिट पे डिडक्शन ले लो under section eighty C, second interest income tax free हो जाएगा, थर्ड मैच्योरिटी अमाउंट भी क्या हो जाएगा, टैक्स फ्री हो जाएगा। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, thank you very much for watching.